हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है bikernama के आज के वीडियो में। दोस्तों आज के वीडियो में हम देखेंगे कि रियर व्हील ड्राइव आखिर काम कैसे करता है, जो पावर गियर बॉक्स से होते हुए प्रोपेलर शाफ्ट में और differential तक कैसे पहुंचती है। तो चलिए बिना किसी देरी के हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज हम डिसमेंटल करेंगे differential को। दोस्तों differential को डिसमेंटल करने के लिए हम कौन कौन से टूल्स यूज करने वाले हैं, चलिए देखते हैं। दोस्तों पहला टूल है यहाँ पे मैलेट, जो कि हम यूज करेंगे। दूसरा टूल है ये स्टैंडर्ड स्क्रू ड्राइवर, और दोस्तों तीसरा सेट है ये बॉक्स स्पैनर का सेट, जिसमें कि ये एल टॉमी और विद एक्सटेंशन यहाँ पे दिया गया है। और दोस्तों चौथा है रैचेट स्पैनर का पूरा सेट, जो कि हम यूज करेंगे हमारे differential को डिसमेंटल करने के लिए।
तो जैसे कि अभिषेक भाई आपने बताया कि पावर transmission ये गियरबॉक्स से प्रोपेलर शाफ्ट, प्रोपेलर शाफ्ट से differential, फिर वो रियर व्हील एक्सल में व्हील में चली जाता है, रियर व्हील ड्राइव में वो चले जाता है।
हाँ, रियर व्हील ड्राइव के लिए जो पावर चले, बराबर।
तो आइए अब हम differential को डिसमेंटल करने के प्रोसेस में आते हैं।
तो जैसे हम कार को नीचे से जब देखेंगे तभी हमको ऐसा ही सेटअप दिखाई देगा।
हाँ देगा देगा, सेम ऐसे ही देगा।
तो इसके लिए हम अभी पहले गियर बॉक्स को हटाएंगे, राइट?
गियर बॉक्स को हटाएंगे।
ओके, तो अभी गियर बॉक्स में यहाँ पे इंटरनल स्प्लाइन होता है, तो इंटरनल स्प्लाइन को
हाँ ये देखो, ये
यहाँ पे ये इंटरनल स्प्लाइन दिए गए हैं दोस्तों। तो ये यहाँ पे गियर बॉक्स से जुड़ता है। दोस्तों यहाँ पे हमने गियर बॉक्स को हटा दिया।
तो अभी गियर बॉक्स डिस्कनेक्ट कर दिए।
हाँ
अब प्रोपेलर शाफ्ट और differential को डिस्कनेक्ट करते हैं,
ओके, तो उसके लिए यहाँ पे हमें ये 4 बोल्ट और नट का कनेक्शन दिया गया है। तो यहाँ पे हमने इस प्रोपेलर शाफ्ट को हटा दिया। अभी बचा है differential, जहाँ पे पावर ट्रांसमिट होता है रियर व्हील के लिए।
हटा दिए सिर्फ डिफरेंस। अब ये पूरा रियर व्हील के लिए,
तो अभी हम इसको डिसमेंटल करेंगे, राइट?
राइट।
ओके, तो शिवराम भाई इस differential को ओपन करने का पहला स्टेप क्या रहेगा?
पहला स्टेप तो सर ये बाजू का रेल एक्सल ये दोनों तरफ का है, उसको निकालना पड़ेगा।
हाँ, तो दोनों तरफ के एक्सेल को हम निकालेंगे पहले।
हाँ
तो इस एक्सेल को निकालने के लिए हम कौन कौन से टूल का इस्तेमाल करेंगे?
ओपन एंड स्पैनर लगेगा 13 नंबर, 13 नंबर 13।
कितने नंबर का है ये? ओके, तो 13 नंबर के ओपन स्पैनर से हम इन 4 नट को निकालेंगे जो कि दोनों तरफ के एक्सेल को कनेक्ट करते हैं।
ये ये अभी इसका रेल एक्सल निकल चुका है। ये देखिए
तो यहाँ पे भी ये इंटरनल स्प्लाइन हो गया जो कि जुड़ेगा differential से मेन, और यहाँ पे ये बेयरिंग भी दिया गया है हमें।
सेम है, ये देखो differential के अंदर जुड़ेगा। हाँ, ये बेरिंग है, यहाँ जो इस केज में, इस फ्रेम में ये बेरिंग बैठता है,
अच्छा, इस केज में वो बैठेगा।
बैठ और परफेक्ट बैठेगा कि जो भी ड्राइव जा रहा है तो differential के थ्रू डायरेक्ट व्हील तक चली जाए।
ओके ओके,
अभी ये differential का जो एक कवर है मेन, यहाँ बीवल पिनियन है जो बीवल शाफ्ट, हाँ अभी यहाँ से मेन प्रोसेस चालू हुआ।
जो सारे गियर्स है वो हम निकालेंगे। तो शिवराम भाई, इसमें भी ऑयल होता होगा ना differential में अलग लुब्रिकेशन के लिए, जो कि यहाँ पे नीचे वो हांडी जैसे हम देख सकते हैं।
हाँ, इसका लुब्रिकेशन ऑयल है, 100 रहता है। पीछे ट्रक में भी आपको ज़्यादा स्पेशली देखने मिलेगा। ये देखो, ये उसका ड्रेन बोल्ट है, यहाँ से लूज हो गया है। ये हो गया आपका ये differential,
ओके, ये है मेन differential,
ये लॉक है, ये दोनों साइड में रहेगा, ये आपको दोनों साइड में मिलेगा ये लॉक।
ये लॉक है और इस तरफ भी है तो लॉक।
ये देखिए, ये दोनों जो लॉक है, इसको लॉक करने के लिए यहाँ बोल्ट है 12-13 नंबर का, आपको ओपन ब्लॉक स्पैनर का आपको ये यूज़ करना पड़ेगा। ये लॉक है ना जो ये एल्बो टाइप, ये आपको इसके अंदर ये यहाँ इसको लॉक करेगा और इसको लॉक करके आपको डायरेक्ट यहाँ लॉक कर देना।
हाँ, तो ये अच्छा
मतलब जब आपका ड्राइव पास हो तो ये घूमे ना, क्योंकि इसके अंदर भी स्प्लाइंस है।
अच्छा, मतलब ये लूज या टाइट ना हो वैसा।
तो हाँ,
ओके,
ये अभी आपका दोनों मेन, यहाँ से मेन आपको एक्सल दिख जाएगा कि आप जब एक्सल लोगे तो इंटरनल स्प्लाइन और एक्सटर्नल स्प्लाइन दोनों तरफ है।
हाँ, ये घूमेगा। तो अभी हमने पहले लॉक निकाल दिया, इसके बाद अभी हम क्या निकालेंगे, इसके हाफ एंड्स को निकालना है।
इसके बाद हमको अभी ये निकालना है, हाफ एंड उसको निकालना है।
ओके, तो क्या इसके लिए हम पहले ये निकाल सकते हैं इस?
नहीं, इसको आप निकाल सकते हो, इसको ना आपको थोड़ा इक्वली इसको लूज करना है पहला।
ओके,
अगर यहाँ एक वन एंड हुआ तो यहाँ भी वन एंड, तब जाके ये थोड़ा लूज हो जाएगा। ये लूज रहेगा, लेकिन आप अगर ज़बरदस्ती करोगे ना तो अंदर का थ्रेडिंग डैमेज हो सकता है।
हाँ, तो फिर इसके लिए भी हम अभी एल टॉमी के साथ 12 नंबर का यूज़।
बस 12 नंबर का स्पॉकेट यूज़ कर रहे हैं
अच्छा, इसको हमने एंटी क्लॉकवाइज घुमाया लूज करने के लिए।
एंटी क्लॉकवाइज लूज करने के लिए। अब और अगर आप इसको इसे नॉर्मल एंटी क्लॉकवाइज घुमाते जाओगे तो ये आपका ये जो सर्क्लिप टाइप है ये निकल जाएगा आपका बाहर। ये देखो, ये अंदर भी इसका बेरिंग रहता है और बेरिंग के अंदर उसका जो इंटरनल स्प्लाइंस है वो आपके एक्सल में लगता है।
ओके, अच्छा, ये बोल्ट्स को जो आपने लूज कर दिया था उसको
चाहिए तो इसको भी निकाल ही देते हैं।
क्योंकि ये सिर्फ होल्ड करता है, हाफ एंड है ना, ये सिर्फ होल्ड करता है। जो वेरिएटर में हम यूज़ करते हैं एक्टिवा के, कि हमको अगर वेरिएटर का क्लच शू चेंज करना है या
हाँ, तो इसे हम एंटी क्लॉकवाइज घुमा के लूज करके निकाल रहे हैं।
हाँ ये देखिए ना, ये अगर आप इसको ना ज़्यादा, इसको मैंने थोड़ा अगर नहीं लूज़ किया था ना तो ये ओपन नहीं होता था। ये देखो तो
अच्छा, हम बोल्ट्स को भी निकाल लेते हैं।
हाँ, ये अभी आपने सब निकाल लिया है। अब आप ये इजीली इसको आप रिमूव कर सकते हैं।
अच्छा,
ये देखिए, जब इनको ये प्रोपेलर शाफ्ट से जब ड्राइव आता है differential की तरफ, तो सबसे पहले ड्राइव लेने वाले बिवल पिनियन होता है।
हाँ, इस क्राउन गियर को।
ये पास आउट करता है क्राउन गियर को, ये क्राउन गियर डिवाइड करता है दोनों प्लेनेटरी गियर आपका।
ओके, ये जो व्हील की तरफ जो पावर जा रहा है ना, वो एक्सेल से वो इस differential के थ्रू जा रहा है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आपको differential कैसे काम करता है वो इस वीडियो से पता चल गया होगा। तो वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ।